मध्य पदेज के चिकित्सा शिक्षा मंत्री विश्वास सारंग ने लॉकडाउन कोलने को लेकर एक विशेश मीटिंग की जहां उन्होंने अधिकारियों के साथ कोरोना कर्फियू को कोलने की तैयारियों पर चर्चा की इस दोरान भोपाल कोविट प्रभारी मंत्री विश्वास सारंग ने कहा कि आगामी एक अफ़ते में जहां केस हैं वह नहीं बड़े इसको लेकर प्लानिंग जारी रहेगी जून में हमें भोपाल को कोरोना कर्फियू मुक्त करना है मंत्री विश्वा सारंग ने साथी जानकारी दी कि रेड, ओरेंज और ग्रीन कलर जोन बनाए जाएंगे उसी के हिसाब से माइक्रो कंटेन्मेंट जोन बनेंगे हमें दीरे दीरे इस बात को सुनिश्चित करना चाहिए कि हर जिले को हम इस इस्थिति में पहुँचाएं कि महां का हम करोना कर्फिय विड्रॉ करें और इसी लिए आज उसकी पूरी प्लानिंग और अगला हफ्ता पूरा मई के आखरी दिन तक हम ऐसा कुछ प्रक्रिया और प्रयोग करें जिससे हम भुपाल को भी जून के महीने में बापिस पट्री पर ला सकें और यहां का करोना कर्फिय विड्रॉ कर सकें कि उसकी हमने आज बैठक की है प्लानिंग की है किस शेत्र में कितने हमारे पॉजिटिव केसिज आ रहे हैं हमें उन पॉजिटिव केस को और कम कैसे करना है इसकी भी प्लानिंग की है और अब हमने यह कि आप आ हैं कि हम थीन गालर कोडी कर रहे हैं राइड ऑरेंज और ग्रीन ए तो उस जाफ से अलग-अलग छेतर में किस कलर कोर्ड में वो छेतर आता है उसे साफसे प्लानिंग की जा